दोस्तो भारस से विवात के बाद केनड़ा की प्रधान मंत्री जश्टिन टूडो अपने ही देश में सवालों के गेरे में आ चुके थे लेकिन पहले जहां ये सवाल उनकी फॉरेंड पॉलिसी को लेकर था अब केनड़ा के लोग अपने अर्थवैस्ता और रोजगार को बचाने के लिए ही प्रधान मंत्री से सवाल कर रहे हैं दरसल आज की अपडेट काफी बड़ी इसलिए है क्योंकि केनड़ा जो पिछले कुछ मैनों से रिसेशन से जाने से बच रहा था अब ऐसा लगता है कि बहुत जल्दी उसकी स्थिती इतनी खराब हो सकती है कि केनड़ा की हजारों कमपनिया दिवालिया हो जाएगी इतना ही नहीं बलकि यूरोप और ब्रिटेन की तरह ही केनडा की आर्थिक स्तती इतनी खराब नजर आती है कि वे भारत के सामने कहीं पर भी नहीं टिक सकता ऐसे में जो जश्टिन टूडो भारत के उपर उल जलूल आरोप लगा रहे थे अब उन्हें अपने ही देश की अर्थिवेस्ता को बचाने के लिए ध्यान लगाना पड़ रहा है क्योंकि अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो अगले टर्म में केनडा की लोग ही उन्हें आफ गोसित नहीं किया गया तो ये कमपनिया कुछ भी नहीं कर सकती साथी इन कमपनियों की हालत इतनी खराब है कि उनके पास अपने जनरल ऑपरेशन करने तक के भी पैसे नहीं बचे जिसमें अपने करमचारियों की सैलरी और बिजली के बिल भी नहीं दिये जाल सकते 800 कंपनियों का एक साथ दिवालिया पन घोसित करना इस बात को दर्शाता है कि कैनेडा की अर्थिवस्ता बहुत बुरी स्तती में है हैरानी की बात तो यह है कि इन 800 कंपनियों ने खुद को दिवालिया घोसित करने का आवेदन इसी साल जर्वरी में किया है यानि की साल के सुरुआत के पहले एक मैने में ही इतनी बड़ी संख्या में कम्पनियों का खुद को दिवालिया घोसित करना केनडा की बहुत ही कमजोर अर्थिवस्ता को साफ तोर पर दर्शाता है वहीं पर अगर हम इस आंकडे को इस साल 2024 से तुलना करके देखें तो 2023 से लेकर अभी तक कैनडा में बैंक करपसी फिलिंग की संख्या में 40% की बढ़ोतरी देखी गई बता दे की कैनडा में फिलाल ये हालात एक ऐसे समय पर देखे जा रहे हैं जब कैनडा की सरकार ने करोना काल में हुए नुकसान से बचने और अपनी कमपनियों की मदद के लिए 45,000,000 डॉलर का इंट्रेस फ्री लोन सबी कमपनियों को दिया था जिससे ये कमपनिया अपन को दिवालिया गोसित कर दिया जिससे ये बाद साफ होती है कि ये कमपनी 45,000,000 डॉलर के मामली सा लोन भी नहीं चुका सकती हमें इस तथे को भी समझना होगा कि कैनडा की GDP में 33% की इस्तेदारी छोटी और मध्यमिस्तर की कमपनिया रखती है जो अब खुद को लगातार दिवालिया गोसित कर रही है और एक मामली सा लोन भी सरकार को नहीं चुका सकती वे भी इंट्रेस्ट फ्री लोन यानि इस लोन पर इन्हें कोई ब्याज भी नहीं देना होगा जो इस बात का डर काफी बढ़ा चुका है कि अब कैनडा आखिर का रेसेशन में एंटर कर जा केनडा की तरफ से जारी किये गए आंकडों में ये बात साबित करने की कोशिश की गई है कि उनकी अर्थिवस्ता मजबूत बनी होई है लेकिन जिस तरह से कैनडा की छोटी और मध्यमिस्तर की कंपनियों को चुनोती का सामना करना पड़ रहा है इस बात से इंकार नहीं कि अर्थिवस्ता ने 0.3% की व्रिद्धी दिखाई वहीं पर तीसरी तिमाई में 1.1% की गिरावट और चौती तिमाई में 1.2% की बढ़ोतरी की संभावना है बतादे की आर्थिक मंदी यानि रिसेशन एक ऐसी स्तिती को कहा जाता है जिसमें किसी देश की अर्थिवस्ता ल काफी कम नजर आती है एक 7-800 कंपनियों का खुद को दिवालिया घोसित करने का आवेदन देना ही इस्तथ्य को साव कर देता है कि कैनड़ा अर्थिवस्ता के मामले में काफी कम जोर होता जा रहा है हम इस बात को भी हाइलाइट करना चाहेंगे कि कैनड़ा की एकनोमी की य देखी जा रही है जिससे कैनड़ा को कई मिलियन डॉलर का नुकसान होगा और ये सब कुछ कैनड़ा में अवर ओल एकनोमिक एक्टिविटी को बड़ा नुकसान पहुचा रहा है कुल मिला कर समझने की कोशिश करे तो कैनड़ा की प्रधानमंत्री जश्टिन टूडो ने अपने व्यक्तिगत फाइदे के लिए कैनड़ा की एकनोमी और फॉरेंड पॉलिसी को भारी नुकसान पहुचा दिया है जिसकी वज़े से आज अगर वे चाहे तो भी भारत से मदद नहीं मांग सकता और इसका बड़ा प्रभाव कैनड़ा को देखना पड़ रहा है ऐसे म आपको क्या लगता है कि क्या कैनड़ा आर्थिक मंदी का दौर देखेगा या फिर किसी तरह से जस्टिन टूडो अपने देश को इस नुकसान से बचाने में सफल होंगे इस पर अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में लिखकर जरू बताईएगा फिर मिलेंगे ऐसी एक नई व है हिन